भागलपूर वासियों के लिए एक बड़ी सूचना है खासकर भागलपूर के दच्छनी छेत्र में रहने वाले लोग या फिर जो दच्छनी छेत्र के और जाना चाह रहे हैं द्रसल भागलपूर के दच्छनी छित को कनेक्ट करने वाला भोलानात और बौसी पूल एक महतपूर्ण रास्ता है प्रन्तु अब कुछ दिनों तक इस पर परिचान पर पुर्णता रोक लगा दे गई है जी हाँ जैसा कि आप लोगों को मालूम है कि भोलानात आरोबी का निर्मान किया जा रहा है और अब इसमें गती आ गई है अब भोलानात फ्लायोबर के लिए पाइलिंग का कारे सुरू होने जा रहा है इसके लिए इस इतलास्तान चौक से बौसी रेलवे अंडर पास के दोपईया वहन समेत अन्य सभी परकार के वहन के परिचान पर पुर्णता रोक लगा दी गई है ट्रैफिक पुलीस की और से सडक पर दोनों और से बेरेकेडिंग भी कर दी गई है और आवागमन को बंद कर दिया गया है ऐसी स्थिति में लोगों को बैकल्पिक रास्तों क आवपियोग करना पड़ेगा हम आपको बता दें कि मिर्जान से सितलास्थान चौक और भीकनपूर गुम्टी नंबर 3 के बीच लगभग 1400 मीटर का भोलानात आरोबी का निर्मान होना है इसके लिए 9 अक्टूबर से लेकर 19 अक्टूबर तक दोपईया वहन समेत सभी परक ट्रैफिक ड्यास्पी ने बताया कि बैकल्पिक के रास्ते में मिर्जान हाट सितलास्थान चौक से गुरठा चौक होते हुए वहाँ जा सकते हैं जबकि कहचरी चौक से सितलास्थान जाने वाले वहन भीकनपूर से कोला डीपू की और गुरठा चौक होते हुए आगे ज उन्होंने बताया कि 19 अक्टूबर के बाद ट्रैफिक को खोल दिया जाएगा जिसके बाद च्छट पूजा के बाद ही ट्रैफिक को फिर से ब्लॉक किया जाएगा हम आपको बता दे भोलानात आरोबी का निर्मान प्रारंब हो चुका है पहले फेज में नाले का निर्मान किया जा रहा था ताकि ड्रेनेश सिस्टम को सही किया जा सके और अब सोम बार से बिजली के पोल तार का सिप्टिंग सुरू होना है जिसके लिए पाइलिंग की जा र भागलपूर जिले के नातनेर परकंड छितर अंतरगत ग्राम पंचायत भदोडिया के वाइड नमर साथ में बीते दो वरसों से भीसल जल जमाब की समस्या जहल रहें लोगों का आज सबर का बान्ध तूड़ गया लोगों ने गंगा परसाद भदोडिया मुख मार को बां परसकिल हो गया है साथी साथ बच्चों को विद्या ले जाने में भी काफी परिसानियों का सामना करना पड़ रहा है इस जल जमाब का खास करण यह है कि नल की समुचिद वस्था नहीं होना सड़क पर घुटना भर पानी जमा होना आए दिन लोग बाई का ओटो टोटो से गिर कर जखमी भी हो चुके हैं कई बार तो गारियां पलट भी गई है स्थानिय ग्रामिन बताते हैं कि हम लोगों को इस जल जमाब एकारन नार्किया जीवन जीना पड़ता है इस जल समस्या से निजा दिलाने को लेकर वाट्स दस्य मुखिया जिला परिसद विधायक और और सांसत तक को गुहार लगा चुके हैं लेकिन जन पर निद्योदरा सिर्फ आस्वासन ही दिया जाता है कोई ठोस पहल नहीं किया थी प्रेसानी है यहां सबसे पहली बात तो पौनी बहुत ज़्यदा है और यहां से बच्चा इसकुल जोने में उसको दिक्कत होता है और अभी जो सरकार ने गोस्ना किया है यह देंगू का प्रकोब बहुत है मया के होस्पिटल में अभी सीट नहीं मिल रहा है उसके लिए अ प्रेसानी क्या है यहां सरकार हम लोग की बात नहीं सुन रही है इसे बगल में अंगन बारे भी है छुटी छुटी बच्ची लोग और बच्चे लोग आते हैं एक दो बार तो सुने माया क्यां कि गिर गया है कोई ग्रमीन लोग ही उसको निकला आए पोनी से यह तो दो त बच्चा जब जन्म लेता है तो कई बार बच्चा तुरत नहीं रोता है रोने में देर हो जाता है ऐसे में बच्चा च्छति ग्रस्थ हो जाता है और उसके बच्चने की सम्मावना कम हो जाती है और यदि बच्चा तो भविस्वें उसमें बिकलांगता की समश्य आती है जिसे CP कहते हैं जिसका कोई माकूल इलाज नहीं है और जिन्दगी भर बच्चा मिकलांगता से जूच सकता है। ऐसे में पूरे संसार में कूलिंग थिरेपी का सहरा लिया जाता है। जर्म से ठीक 6 घंटा के अंदर यदि उसको कूलिंग थिरेपी दिया जाए तो उसका CP की समस्या कम होती है और बच्चने के भी संभावना बढ़ती है। पहली बार बिहार जारकंड में आपके सहर के स्ने नवजासिसु बालसेवा के अंदर में यह मशीन उपलब्ध है। भागलपूर में स्मार्ट सिटी की और से परतिमाओं के विसर्जन के लिए कृतिम तलाप का निन्मान कराया गया है। किर्तिम तलाप की बनावट सही नहीं है, उसमें सुधार की जरुरत है। कित्रिम तलाप को देखने के लिए डियम सुब्रत से ने एस्टिम धन्जे कुमार को मौके पर भेजा था। जिसके बाद पूजा महा समीति के स्दस्य और भागलपूर के एस्टिम धन्जे कुमार ने ये मौएना किया। किर्तिम तलाप के बाहर भिसारी पूजा के परतिमा का मलबा फेका हुआ मिला, विसर्जन घाड़ पर बिजली का पोल बीचो बीच है। परतिमा विसर्जन के दुरान पावर कट की बड़ी समस्या होती। जहती हैं, तो एक साथ में ही जैसे हर एक वर्स हम लोग दो कृतिम तलाब का निर्मान करवाते थे। तो चुकि एक अभी स्मार्ट सिटी के माध्यम से एक बना हुआ है पर्मनेंट इस्ट्रक्चर तो एक यहां पर साइड में एक कृतिम तलाब हम लोग बनवा के जो भी बरी परतिमाय होगी उसका विसर्जन वहाँ पर करवा लें। देखें पावर कट का अभी जो वर्तमान जो अवेलेबल रिसोर्सेस हैं जैसे अंडरग्राउंड वाइरिंग को अभी अगर हम ना सोचें तो उसमें एक यही जो मूल समस्या यह आती है कि कि किसी भी छेत्र की मूर्तियों के बीच में बहुत दूरी हो जाती है उदारन के तोर पिए अगर माली जे किसी छेत्र में दस मूर्तिया है तो नौ मूर्तिया तो निकल जाती है एक मूर्ति रह जाती है बहुत पीछे उसके कारण पूरे एरिया को सफर करना परता है उसमें मेरा समीतियों से भी अनुरोध होगा और हम लोग भी इसमें लगेंगे कि जो भी छेदर की मुर्तिया निकले वो एक साथ सभी मुर्तिया निकल जाए तो उस एरिया में हम लोग पावर रियस्टोर करवा पाएंगे पीरिड को और कम करता हैं के एक मात्र महिला कॉलेज होने के साथ साथ नौगच्या ससटे जिला कटिहार, खकडिया, पुर्निया, मधेपूरा, बाका, भागलपूर की छात्रा भी इससे लाभानवित होती हैं दूर से आने वाली छात्रा रोज कॉलेज नहीं आ पाती जिससे उनका 75% हाजडी पूरी नहीं हो पाती वैसे छात्राओं को रह कर पढ़ाई करने के लिए कॉलेज केंपस में दो छात्रावास का निर्मान भी करवाया गया मगर वो आज तक चालू नहीं हो पाया एक चात्रावास बर्स 2004 में बनाया गया जिसे हेंडोवर तो कर दिया मगर वो चालू नहीं हो सका वहीं बर्स 2008 में एक और चात्रावास का निर्मान करवाया गया जो अब तक हेंडोवर नहीं किया गया है दोनों चात्रावास का आलाम यह है कि यह खंडर में तब्दील हो चुका है, डिवारे ज़डने लगी है, कभी भी बड़ा हादसा हो सकता है बिना चात्रावास चालु हुए ही मरमती का कारे करवाना अतियावस सक है इसके बाब जुद अब तक छात्रावास को चालू नहीं करवाया गया है जिससे छात्रों का पैसा खर्च कर दूर दराज से कॉलेज आना पड़ता है। उच्छ काम बाकी है और जो कार विस विध्धयाल bilang के अस्तर से किया जा रहा है या विस विध्धयाल टै करेजी कि कि वो कब तयार करके कॉलेज को हेंड़ ओवर करेगी जिस दिन बिस्विद्याले तयार करके हैंडवर कर देगी उस दिन हम लोगों कोई आपतिन नहीं है मैं भी यह चाता हूँ कि बच्चे होस्टल में रहे प्रधाना चार्य को भी बहुत बार हम लोग अपली के संदे करके बैठे हैं लेकिन कुछ सुनबाई नहीं हो रहा है पिछले कुछ मेहने पहले भी सी आया थे तो हमको अस्वा संदे करके गया थे कि लाश्ट अप्रेल तक में हम लोग छातरा आवास चालू कर देंगे लेकिन उसके बाद कुछ भी कारवाई नहीं हुआ है और कुछ ना यहां कोई बेबस्था ही नहीं बना है कब से बना आई है यह 2016 से ही बन करके तयार है एक तो बन करके पूरी तरह से छती गरस्थ हो गया और एक बना हुआ है तो उसमें अभी तक कुछ बेबस्था नहीं है जी बहुत वहां पानी की बेबस्था नहीं है आप लोग क्या कर रहे हैं? उसको ले करके हम लोग जो काडिय है कर रहे हैं प्रोफेसर विज़ि के पास बहुत वारूष विद्याले में जा करके अपली के संढ़ियें हैं, बात किये उन से, बहुत सारी समस्या हैं हमारे कॉलेज में उसको लेकर के हम लोग बहूत बार अपली के संढ़ियें नहीं चालू हो पाता तो आगे क्या करना है? आगे हम लोग आंदोलन करेंगे और किया अगर नहीं चालू होगी टाइम से तो हम लोग आंदोलन करेंगे इसको लेकर के लगबग 200 बेट का मेरा नाम साक्षी भारत दो आज है कॉलेज अध्यक्ष एबीप अखिल बारती विद्यारती पड़ी शत्त पड़े, बारती चालू है, तो हमारे कॉलेज में बहुत सारी चीजों की समस्या जैसे की पानी पांई की समस्या और इधर उदर बैकंपने की समस्या पर फिर मतलब कितने मतलब एपलिकेशन देने के बाद भी इन समस्या को Pूरी नहीं की जा जा रही है समस्या को लेकर ताकि मतलब जल की सुभीदा हमारे कोलेज में हो बैठने की सुभीदा हो हार चीज की सुभीदा हमारे कोलेज में हो इसलिए मदा नहीं लिया होस्टल में भी बहुत सारी समस्या जैसे जल की सुभीदा नहीं है और मतलब सिक्षा भी मिल रही है पर वैसे लोग दे नहीं रहे जैसे मतलब खोशते बच्चे लोग और मतलब बहुत सारे चीजे जैसे जल हो गया बैठने की सुभीदा हुई बहुत सारे चीजों की समस्या सांट ठेला भार Gör। फैर्ना मसे पानने करना भार खोल्टी है नहीं है क्रृणा सभॵक्त यहां पिझा क्ल Onu बहुत सारी समस्या है यहां बैठने के लिए यहां पानी पीने के लिए पानी है पीने के लिए पानी है हॉस्ठल है तो उसका भी उप्योग नहीं होड़ा यहां पर ऐसे ही खाली पड़ा है हॉस्टल कॉलेज प्रसासन यानि बत्वान में मेरे संग्यान में यह एक मैना पहले आया है कॉलेज के पास दो हॉस्टल जो लगवग निर्मित है कुछ काम उसमें बचा है और जो भी कार यह वो बिस्विद्याले के अस्तर से किया जा रहा था और किया जा रहा है तो यह विद्याले के करेगी कब हो तयार करके कॉलेज को हेंनवर करें जिस दिन बिस्विद्याले करके हैंनुर कर देगी हम लोगों को अपकति नहीं है कि उस बच्चे रहें यह मैं भी चाहता आंगी बच्चे रहें इसलिए कि 75% अटंडेंस होने के कारण इस्टुटेंट्स की संख्या काफी बढ़ रही है और स्टुटेंट्स जो गरीब चात्राइं है जो काफी दूर से आती है वह हैं वह यहां रहें कि अभी तक मुझे कोई सकारात्मत पहल दिख नहीं रहा है आज मैं फिर उन्हें लिखूंगा कि आगे मेरी सुब कामना है सबू के साथ है अज बच्चे लोग भूखरताल पर हैं भूखरताल पर आना नहीं चाहिए पढ़ना चाहिए सब्सक्राइब लिए लगधि काम होगा है जिसमें धीरे-दीरे काम होगा है जबुखरताल करके दवान नहीं बनाना चाहिए एक दिनमें तो काम स्क्व दिन नहीं हुआ है उन्हें कां से कर सकता हूँ उन्हें छिट्टी लिखूंगा भिस उसके इंजिनियरिंग सेक्षन के इंजिनियर आएंगे, वो इसके इस्टिमेट को चेक करेंगे, कहां बड़ा है गटा है उसको देखेंगे, फिर विवागी अस्तर से कॉलेज पुझासन को आदेश अगर आता है, या आप इसे पूरा करें तो कॉलेज पुझासन करेंगा, इसके लिए डेवलाप्मेंट कमिती से पारित है। अगर निगम पर कई सवाल खळे किए, ठीक तरीके से फॉगिंग नहीं होने, और कई जगों पर जल जमाब की समस्या को अविलम दूर करने की मांग सान्ती समीती की लोग उद्रा की गई, वहीं सफाई विवस्ता को चुस्दूस्त करने की मांग की गई, वहीं जनसी के काम से सान्ती समीती के लोग ना खुज दिखे, भागलपूर की समहार नाला इस्तत समिक्षा भबन में प्रमंडली आयकुति संजय कुमार सिंग ने भागलपूर बांका जल अधिकारी सहीते सभी वरिया प्रिस बाधिकारियों, एवं सभी बिभागों के अधिकारियों के साथ अहम बैठक के, इस बैठक में कई बिंदों पर सिलसलेवा, ढंग से वारता की गई, सहर के सभी बिभागों जो कमी हैं, उसे जल दुरूस्त करने का निर्देश दिया गया, उसे बाध सभी बिभागों में जितनी परिसानिया हैं, अधिकारियों ने प्रमंडली आयकुति क जल दिन कम्यों को पूरा किया जाए, तब ही हमारा भागलपूर समार्ट सहर बन पाएगा, उहें उन्होंने जमीन बिभाद समार्ट सिटी के तहत चल रही योजना को जल दुरूस्त करने का भी निर्देश दिया, भागलपूर जिले में गरूर के संद्रचन के लिए बिस जुन्ड में गरूर पच्ची पहुंसते हैं और परजनन भी करते हैं, सन 2005 के सर्वे के मुताबिक यहां 75 गरूर थे, जिसकी संख्या बढ़कर अब 500 से अधीक हो गई है, गरूर पच्ची जिसे सनातन धर्म में भगवान का दर्जा दिया गया है और भारतिया लोग इसे ग गरूर पच्ची को भगवान का दर्जा दिया गया है और यह बिसु भर में प्रजातिब लुप्त होने के कगार पर है, इसलिए इसका संदर्च्चन करना हम सभी का करतब हैं मंदार निचर कलब के अधिस्तपन घोस ने बताया कि हम लोगों ने 2006 में पता लगाया कि भागलपूर में बड़े गरूर अपना घोसला बना रहें और अंडे भीदी रहें इसके बाद सर्वे में देखा गया कि नौगच्चिया के कदवा में काफी संख्या में घोसला मौजूद है फिर वहां के लोगों में जारूरता फैलाए गई ताकि वह गरूर का संदर्चन करे इसमें चीम होती है एक तो 1 कवर होता है जिसको स्टैंप चीप काते हैं दूसरा था सब से का स्टैंप रहताैं जो भी यूनिक होता है। युका सबसे मतलब अनोखा होता है उसी इस से स्टैंप पे थपपा लगा motor को यह से 5000 रिलीज हुए हैं, जिसमें 300 जो हैं हमने डाफ विभाग को को दे दिया है आखे जो भी इंटरस्टटेड हैं उनुको को दे सके और वे बाकी जो है विभाग में ही हम देंगे जो भी भी विजहीं हिंटिटिमिा है विजह हैं और में एम यही है कि greater adjutant आज का विशय नहीं है 2005 से भागलपूर का स्टोरी से जुड़ा हुआ है greater adjutant 2005 में जब इसका first time survey हुआ था तब 75 पाए गए थे आज इसकी संख्या minimum 500 है minimum बोल रहा हूं आपको number तो this is a very big success story अगर आप कोई भी wildlife story देखें दुनिया में इतना बड़ा population जंप करना किसी एक जगा बहुत बड़ा success story है तो सबसे पहले हम यह मानते हैं कि हमें पहले इस चीज को recognize करना चाहिए भागलपूर वासियों को जिससे पहले कोई और recognize करें तो first we have to recognize it कि हम इतना दूर आये हैं ताकि आगे भी हम लोग यही काम अच्छा काम करते रहे हैं बिस्वे डाक दिवस के आउसर पर डाक विभाग 9 October से 13 October तक रास्तिय डाक सपता मना रही है पास दों तक चलने वाले डाक सपता कारिक्रम में परते एक दिन अलग लग वीसियों पर कारिक्रम आयोजित किये जा रहे हैं आज 9 October को रास्तिय डाक सपता कारिक्रम का आयोजित किया गया वही 10 October को वितिय सकतिकरन चौपाल का कारिक्रम आयोजित किया जाएगा 11 October को डाक संघ्रा वर डिजिटल इंडिया विसे पर बच्चों के बीच निमबंध कुईष परतुगता का आयोजित किया जाएगा और आधार के लिए सिविर कायोजन किया जाएगा। जो लोगों के पत्रों को पार्सलों को दुनिया भर में एक जवा से दुसरे जवा पहुचाती है। कल यानि मंगल बार 10 अक्टुवर को हम लोग इतलिये ससक्की करन दिवस मनाएंगे। इस दिन हम लोग जो पचत बैंक को प्रोसाहिद करने के लिए आयोजन करते हैं। इस दिन हम लोग डाक चोपाल का आयोजन करेंगे। पूरे पुर्वी छेत्र के सभी डिविजिनों में राक चोपाल का आयोजन होगा। जो हमारे गलाहक हैं, एजेंट हैं, जो जीडियेस हैं, विभादिये का अमचारिये हैं। उनके लिए कुछ का आयोजन होगा ताकि उनका ग्यान बढ़न हो। झाल